ओम शांति। सुनते हैं थर्टी फर्स्ट जनवरी 2014 की Avyakt Murli. आज की मुरली का टाइटल है अचानक के पहले अलर्ट रहे, स्वयं को पावरफुल बनाओ, खुशमिजाज रहे, संतुष्टता का वायुमंडल बनाओ, साथ साथ हर एरिया में संदेश देने का कार्य पूरा करो, अब कोई का भी उलाहना रह न जाए। आज की मुरली से चार क्वेश्चन। नंबर वन, कौन सा मिलन अति न्यारा और अति प्यारा है? नंबर टू, सभी आत्माओं को क्या अनुभव कराना है? नंबर थ्री, आपका विशेष कार्य कौन सा है? लास्ट, बाप दादा सेवा के साथ और क्या इशारा दे रहे हैं? तो ये चार क्वेश्चन। अब जो है बाबा ने सारी मुरली में आज कोई भी एरिया आपके आस पड़ोस कोई स्थान रह ना जाए, वो बच्चों को कवर करना है, सबको संदेश देना है। ज्ञान में चले ना चले ये उनका भाग्य है, लेकिन तुम्हारी ओर से संदेश का काम नहीं रहना चाहिए। सारे विश्व की आत्माओं को संदेश देना ही है। और विशेषकर आप अपनी एरिया के तो जिम्मेवार हैं, जिसका बाबा हिसाब किताब पूछेगा। <laughs> बहुत अद्भुत बात है, कोई कोई जीवन भर अपने रिश्तेदारों को मैसेज नहीं दे पाते, सबको मैसेज देना। अच्छा, सुनते हैं इकतीस जनवरी चौदह की Avyakt Murli. आज की सभा स्नेही और स्मृति स्वरूप के स्थिति में स्थित दिखाई दे रही है। हर एक के मन में विश्व कल्याण का उमंग उत्साह समाया हुआ है। चाहे सन्मुख हैं चाहे दूर हैं, लेकिन सारा ब्राह्मण परिवार दिल के स्नेह में समाया हुआ है। यह स्नेह परमात्मा और आत्मा के मिलन का स्नेह अति न्यारा और अति प्यारा है। हम्म, क्वेश्चन था ना, कौन सा मिलन अति न्यारा और अति प्यारा है? यह स्नेह और परमात्मा और आत्मा के मिलन का स्नेह अति न्यारा और अति प्यारा है। आज बाप दादा चारों ओर के बच्चों को समर्थ रूप में देख रहे हैं। जहां समर्थ है वहां व्यर्थ स्वतः ही समाप्त हो जाता। समर्थ बाप और समर्थ बच्चे, यह समर्थ आत्मा और परमात्मा का मिलन अति प्यारा और न्यारा है। हाँ, कौन सा मिलन न्यारा प्यारा है? समर्थ बाप और समर्थ बच्चे का। यह मिलन सिर्फ संगम पर ही मिलता है। परमात्मा और आत्माओं का साकार मिलन कोटों में कोई आत्माओं कोई अनुभव होता है।
यह परमात्मा और आत्माओं का मिलन कल्प में अब संगम पर ही होता है। और वह सौभाग्यशाली क्या पदम भाग्यशाली आत्माएँ आप सन्मुख मिलन मना रहे हैं। सबके दिल में इस समय यही मिलन का भाग्य प्राप्त होता है। सबके मन में मेरा बाबा मेरा पन है। बाप दादा भी इस समय यही चाहते हैं कि और भी आत्माओं को अनुभव कराओ, मेरा बाबा और वर्षे का अधिकारी बनाओ। आज संसार में दुख शांति या अल्प काल का सुख फैला हुआ है। उन आत्माओं को सदा के सुख शांति का थोड़ा सा भी अनुभव जरूर कराओ, क्योंकि इस समय ही अनुभव करा सकते हो। इस समय को वरदान है आत्माओं को परमात्मा से मिलाने का। सारे कल्प में आत्मा परमात्मा का मिलन, परिचय, संबंध, वर्षा इस समय ही प्राप्त होता है। तो अब हर एक बच्चे को जो अधिकारी हैं उन्हों को सदा उन आत्माओं के ऊपर तरस आना चाहिए कि कोई भी आत्माएँ चाहे देश चाहे विदेशी वंचित रह नहीं जाएँ। आपका विशेष कार्य यही है कि किसी भी प्रकार से कोई एरिया, हाँ आप बाबा एरिया की बात करें तो क्वेश्चन था ना क्या, एक तो बाबा ने कहा कि कौन सा तुम्हारा विशेष कार्य रहा, कार्य करना है तुम्हें। आपका विशेष कार्य यही है किसी भी प्रकार से कोई एरिया ऐसी नहीं रह, रह जाए जो उलाहना दे हमें परिचय ही नहीं मिला। सर्विस तो चारों ओर कर रहे हो लेकिन कोई भी आसपास की एरिया रह नहीं जाए, उलहना नहीं मिले, हमारा बाबा आया और हमको पता ही नहीं पड़ा, कितना उलाना देंगे। यह जिम्मेवारी आप निमित्त बने हुए बच्चों की है। जहाँ तक हो सकता है वह संदेश जरूर दे दो, नोट करो कौन सी एरिया रही हुई है जो उलाहना रह नहीं जाए कि हमें तो पता ही नहीं पड़ा। पता देना आपका कर्तव्य है, जाने नहीं जाने वह जाने। तो हर एक अपनी एरिया के आसपास चेक करो, कोई भी एरिया संदेश के बिना रहा तो नहीं है। भाग्य हर एक का खुद है, लेकिन संदेश देना, संदेश देना आप भाग्यवान आत्माओं का कर्तव्य है।
हर एक को अपनी एरिया का, आसपास के एरिया को चेक करना चाहिए। मुझे याद है इस मुरली के बाद, क्योंकि इकतीस जनवरी की मुरली है, फिर शिवरात्रि आगे निकट थी, इतना धूम मचा के सबने सेवा की, कोई एरिया नहीं रह जाए, कोई एरिया नहीं रह जाए। बाबा ने इतना उमंग भरा तो सबने खूब सेवा किया कि हमारी एरिया का वह लेना रह नहीं जाए, हमें तो पता ही नहीं पड़ा, चाहे छोटा गांव है चाहे बड़ा गांव है, शहर है, संदेश देना आप भाग्यवान आत्माओं का काम है। चेक करो हमारे आसपास के एरिया में संदेश पहुंचा है, किसी भी एरिया का उलाहना नहीं रह जाए, क्योंकि मेजॉरिटी मुख्य शहरों में पहुंच तो गए हो, लेकिन फिर भी चेक कर लो कोई भी एरिया रह नहीं जाए जो आपको उलाहना देवे। हमारा बाप आया और हमें पता ही नहीं दिया। चेक तो करते हो ना, बाप दादा देखते हैं, फिर भी अपनी अपनी एरिया जहां तक पहुंच सकते हो, कोई नहीं पहुंचा है, वहां संदेश देना है। संदेश देना ये आपका कर्तव्य है, चाहे छोटी एरिया है लेकिन आपकी एरिया के नजदीक है तो आप नोट करो। छोटी छोटी एरिया वाले भी आपको उलाना दे सकते हैं, मोहल्ले वाले भी दे सकते हैं। <laughs> हमारा बाप आया, हमको मालूम पड़ा हमारा बाप है, क्योंकि सबका बाप है ना वो, तो सबका बाप, सब धर्मों का। तो आपने क्यों नहीं बताया? इसलिए चेक करो अपनी एरिया के चारों ओर संदेश पहुंचा है, फिर आपकी जिम्मेवारी पूरी हुई। ऐसे नहीं कि छोटी एरिया लेकिन उस एरिया के हैं, हैं तो बच्चे ना, किसी को भी भेज के कम से कम पता तो पड़े कि हम सबका बाप आया है। चाहे किसी भी प्रोग्राम से अपनी एरिया को सारा पूरा करो, अगर छोटी एरिया को छोटे कोई छोटे को भेजो, लेकिन वंचित नहीं रह जाए, क्योंकि समय अचानक आता है, बता के नहीं आएगा। आपने चारों ओर संदेश देने का कर्तव्य अवश्य देखो। मानो आपके एरिया में कोई सेवा नहीं है, एरिया में तो जो साथी एरिया वाले हैं उनको बता के उन्हों निमित्त बनाओ, कोई आत्मा रह नहीं जाए, संदेश मिलना चाहिए, बाकी उन्हों का भाग्य।
हर एक अपनी एरिया को चेक करना, चाहे छोटी ही गली है, साधारण लोग हैं, बच्चा तो है ना, बाप आया यह तो पता होना ही चाहिए ना, वो भी बच्चा तो है ना। <laughs> चाहे किसी भी रीति से करो, उलाना नहीं रह जाए कि हमें तो पता नहीं पड़ा। यह आप लोगों का फर्ज है, क्योंकि कोई भी हालत अचानक किसी समय भी आ सकती है। अपना फर्ज पूरा करो, चाहे किसी को भी भेजो, लेकिन उलाना नहीं रह जाए। हम्म। किसी एरिया, हाँ, कि हमको तो पता ही नहीं पड़ा किस एरिया के तो नजदीक होगा ना, क्योंकि अचानक कुछ भी खिटखिट शुरू हो जा सकती है। अपना फर्ज आसपास का एरिया देख चेक करो, कोई रही हुई तो नहीं है। अगर दूसरे की एरिया है तो उससे राय करो, ऐसे बिना राय के नहीं करो, राय करो और पूरा करो, क्योंकि अचानक कुछ भी हो सकता है। इसलिए आज बाप दादा चाहे देश चाहे विदेश सभी बच्चों को इशारा दे रहे हैं कि अपनी एरिया को चेक करो, राय करके बड़ों से उस द्वारा कराओ, लेकिन रह नहीं जाए। मीटिंग करते हो ना, उसमें एक दो से राय कर सकते हो। बाप दादा यही कहते हैं कि समय अचानक आना है, इसलिए कर देंगे, हो कर लेंगे, हो जाएगा। यह कोई कोई का संस्कार होता है, तो रह नहीं जाए। यह बाप दादा सभी को इशारा दे रहे हैं, अपनी एरिया को चेक करो, अगर दूसरा कोई करने चाहे तो उससे भी कराओ, क्योंकि समय पर कोई भरोसा नहीं। छोटी छोटी बातें तो अचानक हो ही जाती हैं। आप अपनी एरिया को देख लो, आसपास कितनी भी आपकी एरिया बनती है वहां संदेश रहा हुआ तो नहीं है, उलाना तो नहीं मिलेगा। बाकी आप सभी बाप के सिक्की लद्दे बच्चे जो बाप के बन गए, वे कितने सिक्की लद्दे हैं। बाप दादा भी सिक्की लद्दे बच्चों को देख खुश होते हैं। वाह बच्चे वाह, पुरुषार्थ में थकना नहीं। कोई भी छोटी मोटी बात आती है मदद लो, नहीं तो किससे मदद नहीं लेनी है तो योग बल से चेक करके उसको कोई ना कोई सहयोग ढूंढो। हम्म तो बाबा ने कहा बाप दादा सेवा का इशारा तो दे रहा है, लेकिन सेवा के साथ और क्या इशारा दे रहा है? स्वयं को संपन्न बनाने का।
ऐसे नहीं कि सेवा में इतने बिजी हो जाओ स्वयं को देखने का समय नहीं मिले। स्वयं को भी देखो और समय को भी देखो। बाकी सभी खुश मिजाज रहते हो। अगर खुश मिजाज नहीं रहते तो जिसमें फेथ हो, भावना उसमें, उससे सहयोग लो, क्योंकि बाप दादा जानते हैं कि छोटी-छोटी बातें किस समय भी आ सकती हैं। इसलिए अपने को अलर्ट रखना अपना फर्ज है। कोई कितना भी कहे लेकिन स्वयं स्वयं को अलर्ट रखना है। तो आज बाप दादा सेवा और स्वयं दोनों को एवरेडी बनने के लिए इशारा दे रहे हैं। संतुष्टता का वायुमंडल हर स्थान पर होना चाहिए। अगर संतुष्टता है तो किसी भी सहयोग से, क्योंकि होना है छोटा-छोटा हो या बड़ा हो, लेकिन उसके लिए स्वयं को पावरफुल जरूर बनाना है। अच्छा अच्छा, तो बाबा ने कहा, हाँ, चारों ओर के बच्चों को, दूर वालों को भी और नजदीक वालों को भी बहुत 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 मुबारक हो जो अपने ऊपर अटेंशन दे रहे हैं। हाँ, तो धोखा नहीं खाना, अटेंशन दो, दे रहे हो और देते रहना। अच्छा, बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।